उदबत्ती अर्थात अगरबत्ती, यह शब्द सर्वपरिचित है। कोई धार्मिक विधि या शुभ कार्य हो या वातावरण को प्रफुल्लित करना हो, सामान्यतः सभी स्थानों पर उदबत्ती का उपयोग किया जाता है। क्या उदबत्ती का महत्व केवल इतना ही है या अन्य कुछ महत्व भी है? आइए समझ लेते हैं उदबत्ती का आध्यात्मिक महत्व। देवताओं में पंचतत्व होते हैं। उनमें से पृथ्वी तत्व से गंध प्रक्षेपित होती है। यह गंध अति सूक्ष्म होती है। इस कारण सामान्य व्यक्ति उसे ग्रहण नहीं कर सकता। उदबत्ती में देवताओं से प्रक्षेपित सूक्ष्म गंध ग्रहण करने की क्षमता होती है। इसलिए उदबत्ती जलाने से उससे उसकी सुगंध के साथ-साथ देवताओं की सूक्ष्म गंध भी प्रक्षेपित होती है। उदाहरण के लिए चंदन की उदबत्ती जलाने से देवताओं से आकृष्ट चंदन की सूक्ष्म गंध भी उदबत्ती की सुगंध के साथ प्रक्षेपित होती है। आइए इस विषय को समझ लेते हैं एक सूक्ष्म चित्र के माध्यम से। उदबत्ती द्वारा ग्रहण की गई देवताओं की सूक्ष्म गंध तरंगें शक्ति में रूपांतरित होती है व चिंगारियों के रूप में प्रक्षेपित होती है। तेज तत्व रूपी चैतन्य सर्पचक्राकार गोल आकृति के रूप में प्रक्षेपित होता है। साथ ही चैतन्य की सूक्ष्म गंध तरंगें वातावरण में प्रक्षेपित होती है। उदबत्ती द्वारा आनंद का प्रक्षेपण फव्वारे समान होता है। देवता को उदबत्ती दिखाने से सात्विकता का अधिक लाभ होता है। पूजक के शरीर पर इसका परिणाम अधिक समय तक बना रहता है वह आध्यात्मिक उन्नति होने में सहायता मिलती है।